Hello friends, welcome back to channel Sandeep Soni. आपका इस इंटरेस्टिंग वीडियो में स्वागत करता हूं। आज मैं बात करने वाला हूं इस वीडियो के अंदर Artificial Intelligence के बारे में, मींस एआई के बारे में पूरी बात होने वाली है। एआई हमारी लाइफ के अंदर कैसे हेल्पफुल हो सकता है। आप लोगों ने एआई के बारे में सुना ही होगा, नहीं सुना होगा तो कोई बात नहीं, इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कैसे आप एआई का हेल्प लेके अपने लाइफ को बहुत ज़्यादा ईजियर बना सकते हैं। चाहे आप एक फार्मा प्रोफेशनल हो, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव हो, एरिया मैनेजर हो, सेकंड लाइन मैनेजर काम कर रहे हो या किसी भी पोस्ट पे काम कर रहे हो, या फिर आप किसी कंपनी के ओनर हो एंड टीम के मैनेजमेंट को देखना चाहते हैं। Artificial Intelligence एआई हर जगह फ्रेंड वर्क करता है, बस उससे आपको वर्क लेने आना चाहिए, राइट। तो एआई के ऊपर ये पूरा बेस्ड है, वीडियो बेस्ड होने वाला है। एआई में बहुत सारे लोग ऐसा सोच रहे हैं कि एआई सिर्फ टेक्नोलॉजी वाले लोगों को हेल्प कर रहा है या क्रिएटर्स को सिर्फ हेल्प कर रहा है। फ्रेंड ऐसा नहीं है, एआई ना हर एक सेगमेंट के लोगों को हेल्प कर रहा है। बस ये है कि एआई से हेल्प लेना आपको आना चाहिए, राइट। तो बहुत से सिंपल स्टेप्स हैं जिसका यूज करके बहुत ही आसानी के साथ हम अपने बहुत सारे काम करा सकते हैं, अपने लाइफ को बहुत ज़्यादा ईजी बना सकते हैं, अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपने कम्युनिकेशन को इम्प्रूव कर सकते हैं, राइट। और इसके जैसे बहुत ढेरों सारी चीज़ें कर सकते हैं, बस आपको चीज़ें समझनी होगी इसको यूज कैसे करते हैं। एआई के नाम पे मार्केट के अंदर सैकड़ों ऐप एंड वेबसाइट्स अवेलेबल हैं, ठीक है, जिसमें से मैं सबसे पॉपुलर ऐप की अगर मैं बात करूं, चैट जीपीटी, जो काफ़ी पहले आया हुआ था और आते ही मार्केट के अंदर बिल्कुल छा गया था, धमाल मचा दिया था। चैट जीपीटी क्या है, एक चैटिंग टाइप का ऐप है, मतलब चैट बोर्ड है। आप कुछ भी उससे पूछो आपको वो आपका आंसर का रिप्लाई कर देता है, मतलब आपके क्वेश्चन का रिप्लाई कर देता है। मतलब किसी भी टाइप का क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको इमेज डेवलप करना है तो आप ऐसे ही मिड जर्नी का यूज करके आप किसी भी टाइप का इमेज डेवलप कर सकते हैं आर्टिफिशियली। बस आपको बताना है कि आपको किस टाइप का इमेज चाहिए, राइट। जैसे ही आप उस टाइप का कमांड, कमांड को यहाँ पे एआई की फॉर्म में हम बोलते हैं प्रॉम्प्ट। जैसे ही आप प्रॉम्प्ट एंटर करेंगे, मतलब जो कुछ भी आप पूछना चाह रहे हैं एआई से, उसको जब हमें टाइप करना होता है तो उस चीज़ को बोला जाता है प्रॉम्प्ट, ठीक है। तो जितने अच्छे तरीके से आप प्रॉम्प्ट करेंगे एआई से, उतना ही अच्छे से आपको रिप्लाई आएगा, मीन्स आपको सोल्यूशन मिलेगा। कुल मिलाकर कहने की बात यह है कि एआई को जितने अच्छे तरीके से आप समझा पाते हैं मुझे ये चीज़ एग्जैक्टली चाहिए, तो वो चीज़ वो आपको बना के दे देता है, राइट। ऐसे ही बहुत सारे और भी, जैसे अभी जल्दी में एडोबी फायर, फायर करके आया हुआ था, जो कि इमेज रीजनरेशन काम क्रिएट करने का काम करता है। इमेज रीजनरेशन क्या होता है कि जैसे मैं सपोज मैं यहाँ पे बैठा हूँ और आपको ये वॉल दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर मैं चाहूँ तो अपने आप को यहीं से बैठे-बैठे इसके आजू-बाजू बहुत अच्छा सा मैं ऑफिस रूम क्रिएट कर सकता हूँ, वहाँ पे एक विंडो लगा सकता हूँ, एक सोफा लगा सकता हूँ, पीछे वॉल पे कुछ पेंटिंग्स लगा सकता हूँ, जबकि मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं है। बट आर्टिफिशियली इन सारी चीज़ों को डेवलप करके मैं अपने वीडियो के अंदर डाल सकता हूँ। एंड यस, उन सब चीज़ों को देख के ना आप जान भी नहीं पाएंगे कि मैं किसी नॉर्मल सी जगह पे बैठा हुआ हूँ या बहुत बड़े ऑफिस के अंदर बैठा हुआ हूँ, right. This is the power of the artificial intelligence. लेकिन मैं फार्मा में ये बहुत सारी चीज़ों की मैं बात नहीं करूंगा आज, क्योंकि ये सारी टेक्नोलॉजी में बहुत सारे अलग-अलग फील्ड में यूज हो रहे हैं।
बट मेरे डे टू डे लाइफ के अंदर एआई कैसे हेल्प करेगा, मैं उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करने वाला हूँ, राइट। तो इसमें आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ स्पेशली चैट जीपीटी के ऊपर कि चैट जीपीटी का यूज करके फ्रेंड आप कितनी आसानी तरी, आसान तरीके से जो है अपने कम्युनिकेशन को इम्प्रूव कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं एंड यस आपके मन में जो भी कोई भी डाउट है उसको इमीडिएटली सॉर्ट आउट कर सकते हैं, राइट। चलिए मैं आपको चैट जीपीटी के बारे में डिटेल में बताता हूँ। एंड यस अगर आप एक मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव हैं, फार्मा कंपनी है, तो आप जो है इसमें कैसे यूज कर पाएंगे, कैसे यूज को यूज किया जाता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको करके यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। इसके लिए मुझे चलना होगा अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। मेरा लैपटॉप मेरे सामने है, मैं चलता हूँ कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर क्या होता है। तो सबसे पहले फ्रेंड आपको अगर चैट जीपीटी यूज करना है तो चैट जीपीटी के बारे में आप बहुत सारे वीडियो ट्यूटोरियल्स भी चाहो तो देख सकते हो, लेकिन बहुत ईजी है। सबसे पहले क्या करना है आपको, मैं यहाँ पे जो है तो फ्रेंड मैं आ गया हूँ अपने कंप्यूटर के ऊपर और मैं अपना ब्राउज़र ओपन करूँगा, ठीक है। मैं थोड़ा सा ये ब्राउज़र ज़्यादा यूज करता हूँ ब्रेव का as compare to the Chrome, <clears throat> right. आपकी इच्छा है कोई भी ब्राउज़र आप यूज कर सकते हैं। अगर आप क्रोम यूज करते हैं तो क्रोम, या फिर जो भी ब्राउज़र आप यूज करते हैं उसको यूज कर सकते हैं। ब्रेव यूज करें, क्रोम यूज करें, फायरफॉक्स यूज करें या इंटरनेट एक्सप्लोरर यूज करें, आपकी चॉइस है। जो भी ब्राउजर आप यूज करते हैं, इसको मोबाइल में भी यूज किया जा सकता है एज वेल एज लैपटॉप के अंदर, दोनों के अंदर है, ठीक है। अगर आप मोबाइल में यूज कर रहे हैं तो जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, जैसा मैं कर रहा हूँ वैसा आप इसको फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे, अगर आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, जैसे मैं, मैं ऑलरेडी इस पर अकाउंट बना चुका हूँ, तो इसलिए मैं आपको एक दूसरा ब्राउज़र लेता हूँ जो मैक का ब्राउज़र होता है सफारी, उसका यूज करता हूँ, राइट। तो उससे मैं आपको दिखाऊंगा। तो क्योंकि मैं यहाँ से लॉगिन करूँगा ब्रेव से, तो क्या होगा, मेरा अकाउंट इमीडिएटली लॉगिन हो जाएगा। तो मैं सफारी पे लॉगिन करके दिखाता हूँ। फुल नेम जो है मैं देख लेता हूँ, ओपन ए आई, ये फर्स्ट नंबर पे जैसे आप सर्च करेंगे गूगल पे तो ओपन ए आई लिख के आ जाएगा, ठीक है। Open A I dot com है। तो देखिए आपके स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, ये पहले नंबर पे ही जो मेरे पास में ओपन ए आई लिख के आ गया। तो बेसिकली ओपन ए आई को यहाँ पे हम इसको वेबसाइट को ओपन कर लेंगे। फ्रेंड इसके अंदर क्या है, आप चैट जीपीटी एंड डेली दो टाइप की सर्विस चैट जीपीटी ओपन एआई प्रोवाइड करता है। एक तो आप इमेज क्रिएट कर सकते हैं, दूसरा आप अपने क्वेश्चन का आंसर टेक्स्ट फॉर्म में जान सकते हैं। लेकिन आप चाहते हैं कोई आपको पिक्चर क्रिएट करना है सपोज that, तो आप इसके लिए डेली का यूज कर सकते हैं, ठीक है। डेली से पिक्चर क्रिएट किया जाता है, मैं उसमें नहीं जाऊंगा कि डेली से पिक्चर कैसे क्रिएट किया जाए, हमारा आज का पर्पज़ ये नहीं है। लेकिन हमारा जो डेली का, क्योंकि पिक्चर क्रिएट करने की आपको इतनी ज़्यादा जरूरत नहीं है, आप चाहो तो सीख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लॉगिन एंड साइन अप का देखिए दो बटन आ रहा है, तो आपको लॉगिन के ऊपर, साइन अप के ऊपर पहले क्लिक करना है। साइन अप पे आप जाएंगे, बहुत ही बेसिक सा डिटेल्स इसके अंदर फिलअप करना होता है। आप चाहे तो अपने एग्जिस्टिंग गूगल अकाउंट के साथ, जैसे आप जीमेल आप यूज करते हैं उसी का यूज करके, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ गूगल, तो यहाँ पे आप चाहो तो इसी के साथ, जैसे मेरा यहाँ पे देख रहे हैं अब अकाउंट शो हो जा रहा है, ठीक है, दो अकाउंट है, मैं अपने अकाउंट के साथ यहाँ पे लॉगिन कर सकता हूँ, ठीक है। आप चाहो तो ऐसे वन क्लिक के अंदर लॉगिन करके इसको परमिशन देके बहुत आसानी से आप इसके अंदर इंटर कर सकते हैं, राइट।
बट मैं क्या है कि अब यहाँ पे आगे आपको नहीं दिखाऊंगा क्योंकि इसके आगे बस क्लिक करते ही ऑटोमेटिकली वर्क करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी अकाउंट बनाया हुआ है और मेरा वर्क करता है। तो आप यहाँ पे आएंगे और इस तरह अपने गूगल अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद अपना अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे। अकाउंट क्रिएट करने के बाद दोबारा से आप इसको लॉगिन कर लीजिए। तो मैं चलता हूँ ब्रेव ब्राउजर में, जहाँ पे मैं चैट जीपीटी को ओपन करूँगा। इसको ओपन करने पे open A I dot com भी ओपन कर सकते हैं, क्योंकि मैंने बोला daily and chat GPT दो सर्विस ओपन ए आई प्रोवाइड करता है। तो मुझे चैट जीपीटी का यूज करना है। चैट जीपीटी टेक्स्ट फॉर्म में कन्वर्सेशन करता है, जबकि जो डेली है वो इमेज क्रिएट करता है। तो मुझे बेसिकली चैट करना है, ठीक है। तो chat dot open A I अगर मैं ओपन करूंगा, ऐसे ही डेली अगर आपको ओपन करना है तो daily dot open A I dot com open करना पड़ेगा। अब देखिए चैट जीपीटी का मेरा ये पेज ओपन हो गया है। यहाँ साइड में अगर आप देखेंगे तो आपका ये ब्लैंक आएगा क्योंकि आपने कुछ भी सर्च नहीं किया, आपका नया अकाउंट है, राइट। तो मैंने यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें सर्च कर रखी हैं एज पर रिक्वायरमेंट। मुझे जो भी स्टडी करना होता है, जो मुझे जानी जाननी होती है, बहुत सारी चीज़ें मैं यहाँ पे करता हूँ। तो यहाँ पे आपको सामने इस टाइप का कुछ इंटरफेस खुला हुआ मिल जाएगा, जैसा आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आप चैटिंग कर सकते हैं। चैटिंग मतलब जो भी चीज़ आप चैट जीपीटी से पूछना चाहते हैं, इसलिए इसका नाम है चैट जीपीटी। चैटिंग करना है आपको, यहाँ जो कुछ भी आप जानना चाहते हो, जो चीज़ भी आपको रिक्वायरमेंट है, उसको बस यहाँ पे टाइप करना है, राइट। अब मैं एक मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव शुरू करता हूँ। सपोज that आप एक एमआर हैं, तो आपको क्या-क्या चीज़ें पूछनी पड़ सकती हैं आपके लाइफ में, जनरली क्या-क्या रिक्वायरमेंट हो सकती है। तो वन बाय वन चीज़ों को लेके चलते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको रिक्वायरमेंट हो सकती है जो आपका विजुअलेट है उसके अंदर बहुत सारी टर्मिनोलॉजी दी होती है, राइट। उसको मान लो सपोज that समझ में नहीं आ रहा है, राइट। तो उसको अगर आपको जानना है, डॉक्टर ने आपसे पूछ लिया, अरे देखो ये ओलिगोस्पर्मिया लिखा हुआ है, तो ओलिगोस्पर्मिया क्या होता है आप, या फिर डॉक्टर ने आपसे ऐसा पूछ लिया कि क्या आपका मेडिसिन ओलिगोस्पर्मिया में काम करता है, राइट। अब भाई आपको ओलिगोस्पर्मिया आप जानते ही नहीं क्या होता है। आप जाएंगे गूगल पर सर्च करने, तो यही चीज़ गूगल पर सर्च किया जा सकता है, लेकिन गूगल में बहुत सारे रिजल्ट आते हैं जो हमें कंफ्यूजन क्रिएट कर देते हैं कि यार कौन सा वाला हम पढ़ें, किसी में बहुत ज़्यादा डिटेल में होता है, किसी में शॉर्ट में होता है, तो बहुत सारा कंफ्यूजन हो जाता है और टाइम टेकिंग होता है। बट हमें क्या चाहिए, एग्जैक्ट आंसर चाहिए जो मैं जानना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ let me know. अब ये देखो प्रॉम्प्ट देने का ये स्टाइल है, मैं इस स्टाइल में दे रहा हूँ, आप किसी और स्टाइल में भी दे सकते हो। Let me know, let me know about, about oligospermia, oligospermia, right. बस मैंने इतना किया और इंटर प्रेस कर दूंगा। अब देखिए ये कुछ सेकंड्स के अंदर ही मुझे ये बता देगा कि ओलिगोस्पर्मिया क्या होता है, राइट। अब देखिए यहाँ पे पूरा कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो ओलिगोस्पर्मिया कॉज करते हैं वो भी इसने दिखा दिया। ओलिगोस्पर्मिया आल्सो नोन है oligozoospermia is a medical condition characterized by a low concentration of sperm in men semen, ठीक है। Semen analysis use to determine the sperm count, मतलब पूरा डिटेल मुझे चैट जीपीटी ने बना के दे दिया कि बेसिकली क्या होता है, कितने टाइप का होता है, किस वजह से होता है, ठीक है। अब देखिए इसके बारे में बहुत अच्छा से एक बहुत ब्रीफ नोट लिख के आ गया और इमीडिएटली आप जान सकते हैं क्या चीज़ होता है। अब मुझे क्या है ओलिगोस्पर्मिया के बारे में और ज़्यादा डिटेल जानना है, राइट। या फिर मैं ये मुझे आंसर थोड़ा बढ़िया नहीं लग रहा है, मुझे और अट्रैक्टिव आंसर चाहिए, बस मैं रीजनरेट के ऊपर क्लिक कर दूंगा और इसी चीज़ को ये दोबारा दूसरे तरीके से क्रिएट कर देगा और ज़्यादा डेटा डाल देगा या और दूसरे मॉडल में दे देगा, राइट। तो आप देखिए ये ओलिगोस्पर्मिया को और ज़्यादा इनडेप्थ दे दिया जब मैंने इसको रीजनरेट किया कि पुराना वाला मुझे पसंद नहीं आ रहा और ज़्यादा इसके बारे में ब्रीफ चाहिए। तो आप देखो यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ का डेटा भी रेफरेंस भी इसने ले लिया, कितना मिलीमीटर होना चाहिए कंसंट्रेशन ये चीज़ भी शो कर दिया, ठीक है, कितने टाइप का होता है ये भी दे दिया, कॉज भी दे दिया है, यहाँ पे डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट भी दे दिया। तो आप ये देखिए एक पूरा नोट लिख दिया इसने, लेकिन मैं इससे भी सेटिस्फाइड नहीं हूँ, मैं चाहता हूँ और ज़्यादा डिटेल इसके अंदर जानूँ। तो मैं सीधे लिखूंगा let me let me know more detail, let me know more in depth in depth info. मैंने बस इतना लिख दिया, मुझे और ज़्यादा डिटेल में आप बताओ। तो ये क्या कर रहा है, देखिए ये क्या बोला, certainly let develop deeper into the topic of oligospermia. ये अपने आप समझ जाएगा कि आप पिछले वाले टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं। ये बहुत ही होशियार है, राइट। मतलब आप जो ऊपर चैटिंग करते जाते हैं, ऐसा नहीं दोबारा आपको वही चीज लिखने की जरूरत है, ये उसी के कॉन्टेक्स्ट में आप लिखते रहेंगे और इसी सारी चीजें पूछते रहेंगे तो वैसा ही करके आपको जवाब देता भी रहेगा, राइट। अब देखिए यहाँ पे और ज्यादा इनडेप्थ करके इसने ओलिगोस्पर्मिया के बारे में बता दिया फ्रेंड। तो फ्रेंड इस तरीके से आप, जैसे मैं गैस्ट्राइटिस के बारे में जानना है, मैंने सिर्फ गैस्ट्राइटिस यहाँ पे लिख दूंगा और ये मुझे जवाब दे देगा गैस्ट्राइटिस क्या होता है बेसिकली, ठीक है। या मैं गैस्ट्राइटिस के बारे में कॉज जानना चाहता हूँ, मेडिसिन जानना चाहता हूँ, जो कुछ भी जानना चाहता हूँ, मैं इसके ऊपर मुझे टाइप करना है। अब आप लोगों में से बहुत सारे मैंने मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव को देखा है, एक बहुत बड़ा हर्डल है कि यार इसने लिख तो दिया, लिख तो दिया ये पूरा, मैंने टाइप कर दिया जो मुझे विजुलेट के अंदर नहीं समझ में आ रहा था, या डॉक्टर ने जो मुझसे पूछा था वो मैंने इसके अंदर टाइप कर दिया, मुझे आंसर, आंसर मुझे मिल गया, लेकिन जो इसने आंसर दिया है ये मेरे तो सर के ऊपर से जा रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि यार ये आंसर जो लिखा हुआ है इसको मैं समझूं कैसे, क्या है, क्योंकि मुझे तो इंग्लिश इतनी अच्छी आती नहीं है, मैं तो यार बीए किया हुआ हूँ, बीकॉम किया हूँ, मेरी इंग्लिश भी इतनी अच्छी नहीं है। कोई बात नहीं डियर, आप इसको भी बहुत आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। मैं बस इसको सिर्फ ये बोलूँगा कि जितनी चीज़ें आपने लिखा है ना इसको हिंदी में कर दो, please write it it in Hindi. बस मैंने लिखा, बस इसने बोला राइट इट इन हिंदी, मैंने लिख दिया, बस सिंपली मैंने इसको इंटरप्रेस कर दिया, बस इतना मैंने कहा इसे हिंदी मुझे बता दो क्या है ये।
अब देखिए आपका काम और भी ज़्यादा आसान हो गया कि जिस बीमारी के बारे में आप जानना चाहते थे, जिस बीमारी के बारे में आप समझना चाहते थे, वो अब आपके सामने हिंदी में लिख के आ जा रहा है कुछ सेकंड्स के अंदर। ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी सेकंड्स लेगा, मैक्सिमम बता रहा हूँ, अदरवाइज थ्री टू फोर सेकंड्स के अंदर ये आपको पूरा आंसर कर देगा, राइट, आपके सामने दे। हाँ, कई बार इसके ऊपर लोड रहता है क्योंकि ये बहुत तेजी के साथ ऐप वर्क कर रहा है, मतलब वर्ल्ड में बहुत सारे लोग सर्च करते रहते हैं, जिसकी वजह से ये बहुत टाइम ले लेता है कई बार, मतलब बहुत टाइम इन द सेंस थोड़ा सा टाइम लेता है, बहुत सारे लोग इसके ऊपर सर्च करते रहते हैं। तो आप देखिए इस तरीके से ये देखिए पूरा हिंदी में आपको टाइप करके दे दे रहा है, आप आसान लैंग्वेज में सब चीज़ समझ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ये मैं इसको यहीं पे स्टॉप कर देता हूँ, मैं और भी कमांड इसको देता हूँ जिससे आप समझ सकते हैं। मतलब आप इससे किसी भी लैंग्वेज में चैटिंग कर सकते हैं, मल्टी लैंग्वेज है, आप इसे हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश, उर्दू किसी भी लैंग्वेज में चैटिंग कर सकते हैं, आपकी चॉइस है, राइट। इसको मैं बोल देता हूँ, स्टॉप कर देता हूँ जनरेशन, आप इसको मैं बोलता हूँ write, write it in it in Urdu, write it into Urdu, देखते हैं लिखता है ये। Only one message at a time, अच्छा ओनली वन मैसेज एक टाइम दिया जा रहा है, चलिए कोई बात नहीं। अब देखो यहाँ पे ना कुछ ये एरर शो कर रहा है, something went wrong please try. तो मैं ये क्या करूँगा, यहाँ पे फिर से जाऊँगा एंड इसी को जो है मैं एडिट कर देता हूँ। मैं इसको हिंदी की जगह क्या कर देता हूँ, उर्दू कर देता हूँ, देखता हूँ क्या करता है, ये देता है कि नहीं देता। मैंने उर्दू कभी ट्राई नहीं किया, आपके सामने फर्स्ट टाइम मैं ट्राई कर रहा हूँ एक्चुअली, राइट। मतलब ये क्योंकि Artificial Intelligence है फ्रेंड, ये किसी भी लैंग्वेज में लिख सकता है, इसको सब कुछ आता है। ऐसा मत सोचो कि आप ये टेक्नोलॉजी में सिर्फ काम करेगा, नहीं, ये हर एक फील्ड में हर जगह काम करेगा, जो चीज़ भी आप उससे पूछोगे। तो आपके सामने देखिए ये उर्दू के अंदर भी लिखना शुरू कर दिया है, राइट। मतलब आप किसी भी लैंग्वेज में आप इससे कोई भी चीज़ पूछ सकते हैं। अब ये एक चीज़ हो गया आपके डिजीज़ के बारे में। दूसरी प्रॉब्लम आपको क्या है, मान लीजिए आप एक एचआर को मेल लिखना चाहते हैं और आपका एक्सपेंस डिडक्शन हो गया है, ठीक है। तो यहाँ मैं इसको कमेंट दूँ, कमांड दूंगा, मैं इसको बोलूंगा, मैं हिंदी में कमांड देके देखता हूँ ना, अभी आपको इंग्लिश में हो सकता है बहुत सारे लोग ऐसे होंगे आप लोगों में से जो इंग्लिश में ना लिख पाए अपनी बातों को, हिंदी में समझा पाए। तो मैं बोलूँगा इसको, मैं इसको बोलता हूँ आप अपने आप को, अपने आप को मतलब आप ये एक प्रॉम्प्ट मैं दे रहा हूँ, प्रॉम्प्ट देखिए कैसे दिया जाता है, ये भी आपको सीखना है। आप अपने आप को, मैं चैट जीपीटी को बोल रहा हूँ, आप अपने आप को एक एमआर समझो, एक एमआर समझो, एक एमआर समझो और एचआर को मेल लिखो कि उसने मेरा तीस थर्टी लिख देंगे अक्टूबर, अक्टूबर का फील्ड एक्सपेंस, फील्ड एक्सपेंस क्यों डिडक्ट कर लिया, वो उसका पूरा डिटेल मुझको मुझको दे। और उन्हें ब्रीफ ब्रीफ में लिखना। ठीक, मैंने इतना हिंदी में लिख दिया इसको, जैसा मेरे दिमाग में आया अभी जल्दी जल्दी में, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। जैसा मेरे दिमाग में आया वैसा मैंने लिख दिया और मैंने इंटरप्रेस कर दिया। देखिए क्या बोलता है ये। अब देखिए, आपने इसको हिंदी में लिखा था, लेकिन ये क्योंकि एचआर को मेल जाना है तो ये खुद ही समझ गया कि किसी फार्मा, देखो मैंने इसमें ये एक चीज़ में मेंशन करना भूल गया कि इसमें फार्मा कंपनी लिखना है, ठीक है। तो अगर आप फार्मा कंपनी या जिस भी सेक्टर के अंदर काम कर रहे हैं ना, मतलब जो चीज़ आपको इसको बताना है अपना क्वेश्चन, वो जितने ही अच्छे तरीके से आप बताएंगे उतना अच्छा रिजल्ट आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसने सब्जेक्ट लिया query regarding deduction of October thirty field expense. Dear आपको मैनेजर का नाम लिखना है या डियर एचआर लिखना है या जो भी आपके पोस्ट पे जहां भी रहेगा कंपनी उसमें। I hope this mail email find you well. I am writing to bring you attention a concern regarding the deduction of my field expense on October thirteen. अब देखिए पूरा मेल इसने जैसा आपको अपने एचआर को मेल लिखना था डियर, वैसा ही इसने लिख के दे दिया है, ठीक है, वैसा लिख के दे दिया है, राइट। अब इसी टाइप से आप हर एक टाइप का फ्रेंड मेल लिख सकते हैं, हर एक टाइप का, जिस टाइप का भी मेल आप क्रिएट करना चाहें, जो भी आपकी प्रॉब्लम है। अगर आपको प्रॉब्लम आपके दिमाग में हिंदी में आ रही है, हिंदी में लिखिए, अंग्रेजी में आ रही है, अंग्रेजी में आ रही है, जैसे समझ में आ रहा है वैसे आप इसके अंदर लिख दीजिए। जिस टाइप का मेल आप लिखवाना चाहते हैं, ठीक है, उस टाइप का मेल आप इससे लिखवा सकते हैं और लिखवाने के बाद आप सेंड कर सकते हैं अपने कंसर्न डिपार्टमेंट के अंदर। और उसके बाद जब इस टाइप का मेल लिख जाएगा आपके कंसर्न डिपार्टमेंट के अंदर, आप सोचिए कि आपका एचआर, आपका मैनेजर क्या सोचेगा, यार क्या जबरदस्त इसने मेल लिखी है, क्या बढ़िया इसने इंग्लिश लिखी हुई है, राइट। और वो समझ भी नहीं पाएगा बंदा उठाया कहाँ से है, लिखा कहाँ से है, राइट। तो इस टाइप की फ्रेंड आप इसको चैट जीपीटी को यूज कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा, मतलब ये मैंने दो एग्जाम्पल दिया, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, ठीक है, बहुत सारे एग्जाम्पल और इन डेप्थ नॉलेज के लिए फ्रेंड मेरा एक चैट जीपीटी के ऊपर मैं कर रहा हूँ वर्कशॉप, जिसके अंदर मैं आपको और डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो एंड बहुत सारा यूज बताऊंगा कैसे आप एआई यूज करके अपने लाइफ को बेटर कर सकते हैं। और इस वर्कशॉप को फीस जो है ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, ठीक है। वर्कशॉप की सारी डिटेल्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाइए, अपने आप को आप रजिस्टर्ड कर लीजिए और इस एआई के वर्कशॉप में आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, ठीक है। चलिए मैं एक बात कर रहा हूं, अब मैं बात करूंगा एक कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर मान लीजिए आप कंपनी रन कर रहे हैं, Pharma Startup रन कर रहे हैं, राइट, देन आप जो है कैसे कैसे चैट जीपीटी का यूज कर सकते हैं। जैसे अभी कल ही देखते हैं, तो एक दो दिन पहले, मतलब जब वीडियो रिलीज हो गया, जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो आज सोलह है, सोलह अगस्त है, तो कल ही इंडिपेंडेंस डे हुआ। तो मान लीजिए इंडिपेंडेंस डे से एक दिन पहले आप अपने कलीग्स को, अपनी टीम को मेल ही लिखना चाहते हैं, सिंपली इसको यहाँ लिख देंगे।
लिख दिया, जैसा भी आपके दिमाग में आया, जैसा मेरे अभी दिमाग में आ रहा है वैसा मैं लिख दे रहा हूँ, आपकी चॉइस है, जैसा आपके दिमाग में वो ऐसा लिखेंगे। एंड ये देखिए अब विथ सब्जेक्ट पूरा कंटेंट लिख के आ गया है। अब ये कंटेंट एज ए कंपनी अगर अपने आप फील्ड फोर्स को डिलीवर करेंगे तो वह आपके कंपनी जो भी पोस्ट से आप इसको डिलीवर करेंगे as a regional manager, as a second line, as a N S M, as a H R, as a admin, ये बहुत अच्छा इंप्रेशन क्रिएट करेगा, राइट। एज ए कंपनी बहुत बहुत टाइप से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो और मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, और आपको एज ए कंपनी क्या चाहिए, मान लीजिए आपकी टीम परफॉर्म नहीं कर रही है, राइट। बहुत सारे मेडिकल रैप है जो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर नहीं कर रहे हैं, आप इसको बोल सकते हैं write, write a mail to my pharma medical representative for non performance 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 in last last month. बस इतना लिखा है, इसमें बहुत सारे डेटा आप जैसे आपने ये लाइन लिखा ना कि ये मेल लिखो, इसके साथ ही आप अगर इसको डेटा प्रोवाइड कर दें कि मेरा ये हेडक्वार्टर परफॉर्म किया है, ये हेडक्वार्टर नहीं परफॉर्म किया है, तो फ्रेंड ये क्या करेगा ना, ऑटोमेटिकली पूरे सेंटेंस को फ्रेम कर देगा। मैं सारी चीज़ें अभी लिखने चला जाऊंगा तो ये बहुत बड़ा हो जाएगा, राइट। मैं आपको सिंपल सिंपल सी चीज़ें लिख के दिखा रहा हूँ, बट इसके अंदर आप चाहो तो एक पूरा पैराग्राफ इंटर कर सकते हो लिख के, अपनी पूरी बात समझा सकते हो, आप इसको पूरा अपना डेटा दे सकते हो। देखो मेरे पांच हेडक्वार्टर हैं, पांच हेडक्वार्टर में से इसने सेवेंटी परसेंट किया, इसने एट्टी परसेंट किया, हेडक्वार्टर का नाम दे दीजिए, ये पूरा फ्रेम कर देगा, राइट। अभी मैंने यहाँ पे एक सिंपल सा लाइन डाला है, उसके बाद आप देख सकते हैं किस टाइप से आपको मेल लिखना चाहिए। ये देखिए पूरा एक मोटिवेशनल मेल जो है लिख देगा, एक इंप्रूवमेंट के लिए लिख देगा। एज वेल एज अगर इसमें इसके साथ लाइन भी ऐड कर दूं कि also suggest some improvement techniques that increase the sale, अगर मैं इतना ऐड कर देता हूं तो ये मेल के अंदर वो सारी चीजें मेंशन कर देगा। तो आप देखिए अपने आप ही इसने क्या कर दिया है, पूरा मेल ड्रॉ कर दिया है आप अपने फील्ड फोर्स को देने वाले हैं, राइट। ऐसे इस तरीके से आप फ्रेंड बहुत ही आसानी से चैट जीपीटी का हेल्प लेके आप भी मतलब कुछ भी कर सकते हैं। हाँ, बस मैं यहाँ पे एक वार्निंग आपको देना चाहूँगा, कभी भी ये चैट जीपीटी खुद भी देखिए बोलता है कि आप मेरे डेटा के ऊपर हंड्रेड परसेंट रिलाई नहीं कर सकते। तो जब कभी मेल लिखने की बात है या वैसे किसी काम करने की बात है, देन आप इसके ऊपर हंड्रेड परसेंट रिलाई कर सकते हैं, there is no issue at all. But अगर आपको किसी डॉक्टर के लिए कोई रेफरेंस निकालना है कि किसी डॉक्टर ने किसी का मैकेनिज्म एक्शन पूछा हुआ है, किसी ड्रग का एक्शन जानना है, किसी डॉक्टर ड्रग का कोई रेफरेंस जानना है, क्लिनिकल ट्रायल जानना है, देन आप इसके ऊपर हंड्रेड परसेंट रिले नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मैं विजुअल डिजाइन करता हूँ, कंटेंट प्लानिंग करता हूँ, तो ये बहुत बार गलत बताता है, ठीक है। तो अगर आपको सेल्फ नॉलेज नहीं है, जैसे क्योंकि मैं विजुअल बनाता हूँ तो उसमें बहुत मैं इसका हेल्प भी लेता हूँ, लेकिन अगर मुझे खुद नॉलेज नहीं है, मैं इसके ऊपर सिर्फ रिलाई करके वो कंटेंट क्रिएट कर रहा हूँ, तो ये मुझे गलत दे देगा कंटेंट।
तो ये चीज़ आप नहीं कर सकती उसके ऊपर हंड्रेड परसेंट रिलाई कि आपको अगर बोलो कि कोई मैकेनिज्म एक्शन है और उससे रिलेटेड ये रेफरेंसेस क्रिएट करके आप दे रहा है और रेफरेंसेस आप इससे ले रहे हैं, उस रेफरेंसेस को, सारे रेफरेंसेस को क्रॉस एग्जामिन जरूर करिएगा, क्योंकि ये रेफरेंसेस सही नहीं देता, अभी इतना ज़्यादा एडवांस नहीं हुआ है। या फिर मैं बोलूँगा कि जो लाइव डेटा है उसके साथ ये इंटरेक्ट नहीं करता, जो डेटा इसके अंदर फीड किया गया है उसके बेस पे ये इंटरप्रिटेशन करता है, राइट। तो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन 2021 तक का इसके ऊपर अपडेट है, वहीं तक की चीज़ों को ये शो करेगा। तो क्योंकि मैं कई बार इसको इस, इस मामले में चेक कर चुका हूं, तो क्लिनिकल ट्रायल के मामले में अभी फिलहाल ये इतना यूजफुल नहीं है। बट यस, आपको किसी ड्रग का मैकेनिज्म एक्शन जानना है, उस ड्रग के बारे में पढ़ना है, नॉलेज लेना है, कोई मेल लिखना है, आपके जो डे टू डे की एक्टिविटीज़ हैं उसकी अगर मैं बात करूं तो यस, उसके लिए ये बहुत ही पावरफुल टूल है जो आपके डे टू डे लाइफ की प्रोडक्टिविटी। आप एज ए मेडिकल रैप काम कर रहे हो या कंपनी काम कर रहे हो और आपकी सेल नहीं है, बहुत सारे केसेस, जो भी केस है सब डाल दो यहाँ पे। सजेस्ट, मैं लिख देता हूँ मेरा सेल नहीं बढ़ रहा है, मैं चीज़ लिखता हूँ suggest me some, some sale improvement, sale improvement, improvement technique, technique for my Pharma marketing company. Suppose that मैं यही लिख देता हूँ, मुझे समझ में नहीं, मेरी सेल नहीं हो रही, मैं बहुत परेशान हूँ, राइट। मैंने यही लिख दिया कि मुझे बताओ भाई क्या चाहिए मुझे, और मैंने जैसे प्रॉम्प्ट इंटर करूँगा फ्रेंड, या आपको सजेशंस दे देगा कि आपको क्या स्टेप्स लेना चाहिए। हालांकि ये जो स्टेप्स है बहुत सारी चीज़ें हैं जो इतना अच्छा ये नहीं देगा क्योंकि ये वेस्टर्न कल्चर के ऊपर बेस्ड है, इसमें आपकी चीज़ें यूज करनी होगी। बट यस, ये आपको आइडिया जरूर दे देगा कि क्या-क्या चीज़ें आपको स्टेप्स लेने चाहिए जो है, और उसके साथ आप प्रैक्टिकल चीज़ों को मैच कर दीजिए। प्रैक्टिकल चीज़ों को जैसे आप इसके साथ मिक्स करेंगे फ्रेंड, तो बहुत अच्छे से क्या होगा, एक बहुत बढ़िया मार्केटिंग स्ट्रेटजी या प्लान तैयार हो जाएगा। जैसे मैंने इसको प्रोम दिया, देखिए कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट बहुत अच्छा सजेशन दिया है, टारगेट मार्केटिंग कैंपेन बहुत अच्छा टारगेट दिया है, एजुकेशनल सेमिनार एंड वर्कशॉप ये बहुत अच्छा नहीं है क्योंकि ये हमारे फील्ड वर्क में नहीं वर्क करता बहुत ज़्यादा, इसके अलावा इसका कॉन्सेप्ट अलग है। डिजिटल मार्केटिंग स्ट्रेटजी, ये भी अगर हम ऑफलाइन मार्केटिंग की बात करें तो ज़्यादा हेल्प नहीं करेगा। डिजिटल मार्केटिंग अपने आप में एक अलग सेगमेंट है, आप वहाँ पे बात कर सकते हैं। वैल्यू एडेड सर्विसेज बहुत बढ़िया सजेशन है, केवल एंगेजमेंट जबरदस्त सजेशन है, प्रोडक्ट डिमोन्स्ट्रेशन सैंपल जबरदस्त आइडिया है, data analytics and marketing insights जबरदस्त आइडिया है। कैसा किया जाता है data analytics and marketing insights, मेरा प्लानिंग एंड रिव्यू वर्कशॉप लेके आप इसको देख सकते हैं, बहुत डिटेल मैंने बताया हुआ, ठीक है। पार्टनरशिप एंड कोलैबोरेशन जबरदस्त आइडिया है, कंटिन्यूअस ट्रेनिंग एंड स्किल डेवलपमेंट जबरदस्त आइडिया है, ठीक है। फीडबैक मैकेनिज्म अच्छा आइडिया है, इंसेंटिव प्रोग्राम बहुत अच्छा अच्छा आइडिया दिया है। Sponsorship, mobile app and e detailing, ये इस सबको ज़्यादा रोल नहीं है। कंपिटिटिव एनालिस्ट, तो आउट ऑफ 15 10 जो इसने पॉइंट दिए ना बिल्कुल सॉलिड। अगर आपकी कंपनी ग्रो नहीं कर रही है, सेल नहीं आ रहा है, तो अगर 10 पॉइंट को इसको फॉलो कर लेते हैं, 100% बोल रहा हूँ सेल बढ़ जाएगा। ठीक है, आपको मैनेजमेंट आना चाहिए, राइट। तो ये फ्रेंड है चैट जीपीटी का पावर, जो आपके डे टू डे वर्किंग को बहुत अच्छे तरीके से हैंडल कर लेता है। आप कुछ भी इसके साथ पूछ सकते हैं। मैंने आपको कुछ बताया क्योंकि टाइम लिमिट यहाँ पे वीडियो ऑलरेडी जो है आधे घंटे से ऊपर जा चुका है, लेकिन इसके बारे में आप डिटेल में जाना चाहते हैं, मैं थ्री आवर्स का इन डेप्थ मैं वर्कशॉप कर रहा हूं, उसका डिटेल मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज़ फी है, उसके अंदर इनरोल करके आप इसके बारे में बहुत ज़्यादा डेप्थ में जान सकते हैं, जिससे आप अपने फार्मा लाइफ को, चाहे आप इंटरप्रेन्योरशिप में हो, स्टार्टअप में हो, एमआर हो, मैनेजर, किसी भी कहीं से भी फार्मा में अगर जुड़े हुए हैं, तो मैं आपको बहुत सारे तरीके दिखाऊंगा फार्मा के अंदर जो आप चैट जीपीटी का हेल्प लेके अपने लाइफ को इजी बना लेंगे, अपनी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज कर लेंगे, अपनी पर्सनालिटी डेवलपमेंट कर लेंगे, just with the help of chat GPT. Last six month से मैं चैट जीपीटी को यूज कर रहा हूं एंड यस, मैं बहुत कुछ समझ चुका हूं इसके बारे में, और वो नॉलेज मैं आपको ट्रांसफर कर दूंगा जिसके थ्रू आप भी अपनी लाइफ को बेटर बना सकते हैं। ठीक है, आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, चीज़ें समझ में आई होंगी, थोड़ा सा पावर आपको पता चला होगा एआई का। ठीक है, आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो फ्रेंड, तो आप जो है नीचे यहाँ पे लाइक का बटन दिया हुआ, लाइक कर दीजिए, जिससे मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। एंड यस, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। ठीक है, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय।